हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मेरे चैनल सॉल्यूशन पॉइंट मैं आज आपके लिए बाइलोजी के एक टॉपिक फलों की प्रकार्ट था खाये जाने भाले भाग लेकर क्या ही हो पेपर में एक दो कर्शन से जरूर आते हैं कि कौन सा फल कैसा होता है और उसका खाया जाने वालवा क्या होता है यह आपके आने वाले एक्जाम discate के यह यॉड हैसे के एक्जाम्स यॉडू से खेंश के लिए बहुत थिंपार्टेंट है यूपे फ्रे eS caso के लिए बहुत है उपी system मेरे च Sabrina को subscribe कर लीजो और उसकी भग ल में बने और नक्स्ट है अम्रूत यह कैसा होता है ये Articleihard ये कैसा होता है बेरी होता है ये भी और मदे भलविति तथा अंताय फिलविति खाई जाती है Next फूर्ट नेक्स्ट फॉल ए काजू और ये किस प्रकार का होता है फल ये नट होता है और इसका फुश्पुब्रत तथा बीच पत्र खाया जाता है नेक्स्ट है खीरा ये पेपो होता है और इसका मद्व तथा अंतय फल्वित्ती वह अपरा खाया जाता है नेक्स्ट है सेब और नाशपाती ये दोनों पॉम होते हैं और इनका मानशल पुसपाशन खाया जाता है नेक्स्ट है नारियल ये ड्रूप प्रकार का होता है और इसका भूर पोष खाया जाता है नारियल कई बार एक्जाम में पूछा गया है UPPSC है UPSSC के एकजामस में कई बार पूछा गया है कि नारियल का कौन सा भाग खाया जाता है तो भूर पोष खाया जाता है नेक्स्ट पुर्शन है भिंडी, भिंडी कैपसूल प्रकार का फल है और ये फल वित्ती तथा बीच खाया जाते हैं इसके प्रकार मेंने लिख दिया है खाया जाने वाले भाग में और खाया जाने वाला भाग लिख दिया है फल के प्रकार में तो लीची का जो फल का प्रकार होता है वो नट होता है और खाया जाने वाला भाग होता है रसीला एरिल next है टमाटर टमाटर कैसा होता है यह बेरी होता है और इसका मद्यफलवित्ती नथा अपरा खाया जाता है next है आम यह डूम होता है और इसकी मद्यफलवित्ती खायी जाती है इस तरह मेरे साथ जुड़े रहीے और मैं नएने अडेट्स आपके लिए लाती रहूँगी